हेलो गाइज, आज मैं रिव्यू पावर टेस्ट और एक्यूरेसी ग्रूपिंग टेस्ट करने वाला हूँ गैमो हंटर इंपक्ट पेलेट्स का ये एक डब्बे में 200 होती है और हर एक पेलेट 7.56 ग्रेंज का होता है इसके डब्बे के पीछे देखिए कुछ लेट का वार्निंग दिया हुआ है कि लेट शेरीर के लिए हानी का रख है ये पेलेट्स आपको किसी भी ऑनलाइन स्टोर पे 4500 से 500 रुपे में मिल जाएगा ये राउंड हेटेट पेलेट्स होती है और यहां इसके डब्बे में लिखा हुआ है देखिए कि Made in Spain यानी कि ये हस्पानिया का उत्पाद है तो पहले मैं पाउर टेस्ट करने वाला हूँ एक कोक के खाली कैन से ये देख सकते हैं आप और इसे मैंने भर लिया है पानी से और इसे मैं 15 मीटर की दूरी से शूट करने वाला हूँ इसे शूट करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ प्रेसी होल का PX100 Achilles PCP Air Rifle जो 200 बार प्रेशर में सेट किया हुआ है अब स्लो मोशन में देखिए चलिए अब कैन को करीब से देख लेते हैं कि इंपैक्ट कैसा हुआ है तो ये देख सकते हैं ये एंट्री होल है ये पुरा का पुरा कैन फट गया है उपर से नीचे तक करीब करीब 4 इंच का एंट्री होल है और ये देख सकते हैं एक्जिट होल भी 1 इंच का है दूसरे पावर टेस्ट के लिए मैंने लिया है ताश के एक नई गड़ी जो एक दो तीन चार करके रेंजड है और इसे मैं प्रेसी होल के PX-100 अकीलीज PCP एर राइफिल से 15 मीटर्स के डिस्टंस से 200 बार के प्रेशर में शूट करने वाला हूँ एक बार स्लो मोशन में देखिए चलिए अब देख लेते हैं कि ये पेलेट कितने पत्तों को भेद पाया है ये देखिए ये हैं इंट्री होल और ये पेलेट अभी भी गड़ी के अंदर ही फसा हुआ है पीछे सिर बार नहीं निकला है ये देखिए एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, छे, साथ, और ये आठ आठवे पत्ते पे फस गया है हमारा पेलेट और ये देखिए क्या हश्र हुआ है पेलेट का इंपेक्ट से कितने पेलेट्स फटे हैं ये है नौ ये दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, और ये अठारवा और ये अठारवा पत्ता फटा नहीं है अब बार है ग्रूपिंग और एक्यूरेसी टेस्ट की इसके लिए मैंने लिया है एक स्टैंडर्ड 10 मीटर एर राइफिल का टारगेट पेपर और इसे मैं प्रेसी हूल के PX-100 से शूट करने वाला हूँ 15 मीटर डिस्टेंस से 200 बार के प्रेशर में और ये देखिए टारगेट पेपर करीब से काफी बढ़िया एक्यूरेसी है और ये देखिए टारगेट पेपर करीब से ये मैंने लिए एक वर्नियर कैलिपर इससे आप स्प्रेड देख सकते हैं एक इंच के अंदर ही है वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमेशा याद रखे कि एर रैफिल्स का इस्तमाल साफधानी से करें और किसी भी जीवित प्रानी या व्यक्ती पर इसका इस्तमाल ना करें ये आप के लिए हानिकारक हो सकता है करें